नमस्कार दोस्तों, मैं rahul Kumar आपका मेरे YouTube channel में बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज हमारे पास है exide कंपनी का gqp 1450 inverter. जी हाँ दोस्तों, आज हमारे पास है exide कंपनी का inverter जिसका मॉडल है gqp 1450। ये 12 वोल्ट की inverter है और इस inverter की वारंटी, इस inverter की कैपेसिटी और इस inverter के फीचर्स के बारे में आज के इस वीडियो में हम लोग जानेंगे। इस inverter का परफॉर्मेंस कैसा है वो सारे चीज दोस्तों आज के इस वीडियो में हम लोग कवर करेंगे। और इसकी अनबॉक्सिंग करने के बाद दोस्तों इस inverter को बैटरी से करेंगे और उसके बाद आपको दिखाएंगे कि ये inverter कैसे फंक्शन करता है, लोड देने पे कैसे ये इसका जो डिस्प्ले पे होगा वो आपको कैसा दिखेगा, लोड क्या बताएगा और बैटरी का वोल्टेज कैसे दिखाएगा। और ये सारे चीज दोस्तों आज के इस वीडियो में हम लोग इस inverter के ऊपर कवर कर लेंगे कि इसकी लोड टेस्टिंग की वीडियो दोस्तों इसके बाद आने वाले वीडियो में आप लोगों को देखने को मिलेगा। तो दोस्तों सबसे पहले आप इस inverter के बॉक्स को तो आप लोग देख पा रहे होंगे, ये inverter है। ये inverter साढ़े तीन साल की वारंटी के साथ आपको मिलती है और ये कॉपर ट्रांसफार्मर के साथ आता है। यहाँ पे आपको लिखा हुआ मिलेगा 100% कॉपर ट्रांसफार्मर और यहाँ पे आपको 42 मंथ की वारंटी के साथ आपको ये inverter मिलेगा। अब बात कर लेते हैं प्रोडक्ट फीचर्स की, जो इस inverter के लेवल पे लिखा हुआ है उस फीचर्स को देख लेते हैं कि इसके साथ साथ आपको क्या-क्या मिलता है और अनबॉक्स करने के बाद हम लोग को वो चीज देखने को मिलता है कि नहीं। तो दोस्तों इस inverter के प्रोडक्ट फीचर के बारे में बात करें तो दोस्तों ये high quality pure sine wave inverter है। कॉपर ट्रांसफार्मर के साथ ये inverter आता है आपको। 3 स्टेज इंटेलिजेंट आईजेक चार्जिंग है। यहाँ पे LED and LCD dual display आपको देखने को मिलेगा और ये ऑटो स्मार्ट प्रोटेक्शन, उसके साथ ही दोस्तों इसमें ग्रेट पावर सेविंग का भी फीचर देता है। एमसीबी प्रोटेक्शन जो पीछे बैक साइड आपको देखने को मिलेगा, एमसीबी प्रोटेक्शन ये चीज भी आपको मिलेगा। मैनुअल मेंस बाईपास फैसिलिटी जो है आपको बहुत रेयर ही inverter में देखने को मिलता है। कुछ ही inverter में मैनुअल और बाईपास करने के लिए स्विच जो है अवेलेबल रहता है, जो कि इसमें भी आपको वो चीज देखने को मिलेगा। ये inverter 12 वोल्ट 1450 VA का inverter है, आपको यहाँ पे लिखा हुआ मिलेगा। और साथ ही साथ फ्रंट से आप देखिएगा तो यहाँ पे 100% कॉपर ट्रांसफार्मर यहाँ पे भी लिखा हुआ मिलेगा और ये 42 मंथ का प्रोडक्ट की वारंटी आपको देखने को मिलेगा। यहाँ पे 36 मंथ ऑन परचेज और एडिशनल 6 मंथ जो है ऑनलाइन कस्टमर सेल रजिस्ट्रेशन। अगर आप ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन करते हैं तो आपको 6 महीना एक्स्ट्रा इसमें वारंटी आपको मिल जाएगा। अब इस, इस inverter की अनबॉक्सिंग मैं कर लेता हूं। तो अब इस inverter के फटाफट मैं अनबॉक्सिंग कर लेता हूं। तो दोस्तों ओपन करने के बाद inverter आपको कुछ ऐसा देखने को मिलेगा। अगर आपके घर में gqp 1450 पहले से है तो दोस्तों उस inverter से ये inverter काफी कॉम्पैक्ट है, छोटा है। उस inverter से कैपेसिटी जो है आपका 1450 VA में ही है। आपको ये प्योर साइन वेव का यहाँ पे साइन भी देखने को मिलेगा। फंक्शन सेम है, बैकअप ऑन पहले वाले में भी था, आज वाले में भी है। और चार्जिंग और चार्ज का जो लाइट था दोनों ही लाइट पहले भी था आज भी है। और यहाँ पे एक स्विच ऑन ऑफ का स्विच आपको देखने को मिलेगा, जो कि यहाँ पे ऑन ऑफ स्विच है, आप देख पा रहे होंगे। पहले आपको ये चीज यहाँ पे लिखा हुआ नहीं मिल, मिलता था, या ऐसे इस टाइप से यहाँ पे आपको बड़े अक्षर में जो है exide जो है प्रिंटेड मिलेगा, ये exide. अब देख लेते हैं इसके बैक साइड में। तो बैक साइड में यहाँ पे जो मैंने बाईपास और मैनुअल फंक्शन की बात कर रहा था वो यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा। आउटपुट सॉकेट जो है यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा। पहले होता क्या था कि यहाँ पे दो सॉकेट मिलता था, अभी एक सॉकेट ही मिल रहा है यहाँ पे। और एक यहाँ पे एमसीबी आपको देखने को मिलेगा, ये एमसीबी, एसी एमसीबी, जो चीज आपको मैंने बताया था। और ये नॉर्मल और यूपीएस में करने के लिए आपको यहाँ पे पीछे साइड एक स्विच मिलेगा, जो कि नॉर्मल में ही आपको रखना है, यूपीएस मोड में नहीं रखना है। अगर आप इसको यूपीएस मोड में रखते हैं तो आपकी इनपुट वोल्टेज जो ग्रिड से सप्लाई आएगा वो 180 से 230 के बीच होगा, तभी ये आपकी inverter जो है चार्जिंग करेगा, अदरवाइज ये नहीं करेगा। उसके साथ ये बैटरी का चार्जिंग सिलेक्शन दिया है, नॉर्मल चार्जिंग और हाई चार्जिंग, ये आपको देखने को मिलेगा। और साथ ही साथ आपको ये 16 एम्पियर के टॉप के साथ एक मेंस केबल मिलेगा बैटरी से कनेक्ट करने के लिए। प्लस वाला रेड कलर का मिलेगा और माइनस वाला ब्लैक कलर का मिलेगा। ये चीज आप लोग देख पा रहे होंगे। ये अब इसको मैं बैटरी से कनेक्ट करता हूँ, उसके बाद दिखाता हूँ कि ये कैसे फंक्शन करता है आगे की तरफ में। तो दोस्तों मैंने यहाँ पे बैटरी से inverter को कनेक्ट कर दिया है। आपको डिस्प्ले में शायद कुछ नहीं दिख पा रहा होगा, लेकिन मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पे बैटरी का वोल्टेज है 12.2, आप देख पा रहे होंगे। अभी बैटरी पे मैंने एक 100 वाट का बल्ब लगा रखा है और ये बैटरी का वोल्टेज दिखा रहा है, ये यहाँ पे कट, और यहाँ पे परसेंटेज लोड दिखा रहा है, 8% का लोड चल रहा है। 100 वाट का बल्ब मैं लगाया हूँ, 8% का लोड चल रहा है यहाँ पे। और बैकअप ऑन हो चुका है। ये पावर ऑन ऑफ का स्विच है, इसको मैं ऑफ कर लेता हूँ, ऑफ हो गया है। अब डिस्प्ले देखिए 12.4 वोल्ट है। inverter चूंकि ऑफ है तो इसलिए इसका वोल्टेज थोड़ा सा बढ़ गया। अब इसको चार्जिंग में लगा के देखते हैं। तो दोस्तों inverter को मैं चार्जिंग में लगा दिया हूँ। यहाँ पे देख पा रहे होंगे बैटरी का वोल्टेज जा रहा है 14.2 वोल्ट। इस डिस्प्ले पे आपको इनपुट वोल्टेज देखने को मिलेगा, बैटरी का वोल्टेज देखने को मिलेगा और आपका ये मेंस ग्रिड का जो वोल्टेज है वो चीज देखने को मिलेगा। ये तीन चीज ही आपको इस डिस्प्ले पे देखने को मिलेगा, जो कि आपको ये बैटरी का चार्जिंग वोल्टेज दिखाएगा, बैटरी का नॉमिनल वोल्टेज दिखाएगा और ग्रिड का वोल्टेज दिखाएगा। यही चीज आपको इस डिस्प्ले पे देखने को मिलेगा, अदरवाइज दूसरा कुछ नहीं देखने को मिलेगा। इस inverter के फीचर के बारे में बात करें तो दोस्तों ये inverter थोड़ा सा अलग है, क्योंकि अदर inverter देखिएगा तो आपको वो एल्युमिनियम वाइंडिंग के साथ आपको उसका ट्रांसफार्मर मिलता है, लेकिन इस कॉपर ट्रांसफार्मर के साथ आपको ये inverter मिलेगा। और इस inverter में आप देखेंगे कि पहले के अपेक्षा जो है इसका साइज जो है छोटा किया गया है। ये inverter पहले दस पचास आता था, उसी साइज में आपको ये चौदह सौ पचास आपको अवेलेबल कराया गया है। और इस inverter का पहले के रेस्पेक्ट में देखा जाए तो इसका प्राइस भी कम गया है। तो इसकी प्राइस की बात करें तो दोस्तों ये आज के डेट में साढ़े आठ हजार से लेकर साढ़े नौ हजार तक आपको मार्केट में या ऑनलाइन कहीं से भी आपको मिल सकता है, उसके नीचे भी हो सकता है थोड़ा सा। और दोस्तों इसकी स्पेशली फीचर्स के बारे में बात करें तो दोस्तों इसमें आपको एक मैनुअल और बाईपास का स्विच मिलता है, एक एमसीबी मिलता है और ये कॉपर ट्रांसफार्मर तो आपको बताया ही हूँ, ये 100 परसेंट साइनवेव inverter है और 1450 वीए में आपको ये चीज अवेलेबल हो जाता है। वहीं पे दोस्तों अगर लुमिनस 1550 आप लेते हैं तो 1550 जो है वो भी आपको 1400 वीए का inverter है, लेकिन उसका प्राइस जो है आपको साढ़े आठ हजार उसका भी पड़ता है, लेकिन ये आपको साढ़े आठ हजार से एबव में आपको ये 1450 वीए का inverter मिल जा रहा है और साथ ही साथ इसमें कॉपर ट्रांसफार्मर भी मिल रहा है और डिजिटल डिस्प्ले भी मिल रहा है। अगर 1550 लुमिनस से कंपेयर करें उसके हिसाब से अगर मैं बताऊं तो ये inverter आपको बेस्ट रहेगा, इसमें आपको उससे बेटर फीचर मिल रहा है और बेटर आपको क्वालिटी भी मिल रहा है। तो दोस्तों आज का ये वीडियो आप लोगों को कैसा लगा कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा और वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। चैनल पे अगर आप नए हैं तो प्लीज चैनल को subscribe कर लीजिएगा। धन्यवाद।